So yeah guys hello and welcome back to my channel. मैं बहुत दिन से आप लोगों से बोल रही थी कि InShot का मैं video tutorial डालूँगी, मैं कैसे अपना video edit करती हूँ ईजी वे में। और उसमें कमेंट्स भी आया था कि हाँ आप बताइए, दो tutorial डालिए, मगर मैं डिले कर दी थी। और अब मैं आपको बताती हूँ कि मैं अपना, मैं एक रील edit कर रही हूँ तो मैं आपको उसके थ्रू दिखाती हूँ कि मैं video edit कैसे करती हूँ। अब video इतना डिले हो गया है तो चलो कोई नहीं, देर आए दुरुस्त आए।
तो स्टार्ट करते हैं। मैं बताती हूँ मैं अपने वीडियोस कैसे edit करती हूँ। सबसे पहले आप वीडियो सेक्शन में जाइए, ये वो वीडियोस पड़े हुए हैं जो ऑलरेडी मैं edit कर चुकी हूँ और ये वाला मैंने अभी सिर्फ क्लिप्स ऐड करी हैं और इसको जो है मुझे edit करना है। वीडियोस में जाएंगे और उसके बाद क्लिप्स अपनी ये वीडियो में जाके क्लिप्स ऐड कर लीजिए, उस सीरीज़ में ऐड करिएगा जैसे आपने वीडियोस बनाए हैं। तो ऐसे ऐसे करके आप अपने क्लिप्स सेलेक्ट कर सकते हैं जितनी भी आपको क्लिप्स चाहिए। जाएंगे क्लिप्स मैं ऑलरेडी सेलेक्ट करके रखी हूँ। ये वीडियो मैं YouTube शॉर्ट्स के लिए रेडी कर रही थी, तो सबसे ज़रूरी ये है कि डिसाइड करना कि आप YouTube वीडियो के लिए क्लिप ऐड कर रहे, edit कर रहे हो या शॉर्ट के लिए, क्योंकि दोनों का ये रेशियो अलग-अलग होता है। जो शॉर्ट होता है YouTube शॉर्ट्स या रील्स, ये nine is to sixteen ratio, TikTok वाला सिंबल दिख रहा होगा, ऐसे बनता है। उसके बाद इसको फुल कर लेते हैं, ये इस पर क्लिक करेंगे अप्लाई टू ऑल, तो आपके पास जितनी क्लिप्स होंगी सब इसी रेशियो में सेट हो जाएंगी। और अगर हमें YouTube वीडियो के पर्सपेक्टिव से edit करना है तो ये YouTube का देखिए ये लोगो बना होगा ऐसे करके, तब इससे बनेगा। क्योंकि ये वीडियो मैंने शॉर्ट्स के पर्पज़ से शूट करी है तो ये इसी में फिट आ रही है। आप ये देखिए, इसको सेट अप्लाई टू ऑल कर लिया। सबसे पहले कैनवास मेरा सेट हो गया कि उसके बाद हम देखते हैं कि सारी क्लिप्स कैसी हैं, कैसे मुझे edit करना है। मैं अपने शॉर्ट्स के लिए जो रिकॉर्ड करी थी, सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि उसमें देख लें बहुत सारे अनवांटेड चीज़ें होती हैं या क्लिप्स होती हैं जो हमें नहीं चाहिए होती हैं। तो सबसे पहले आप इस वीडियो को स्टार्टिंग में, एंड में, मिडिल में, कहीं से भी जो पोर्शन आपको नहीं चाहिए आप वहीं पे पॉज कर लीजिए। और उसके बाद ये एक स्प्लिट का ऑप्शन रहता है, यहाँ पे ये स्प्लिट स्प्लिट कर देंगे और उतने ही पोर्शन को सेलेक्ट कर, सॉरी स्प्लिट करने के बाद जिससे मान लीजिए आपको इतना पोर्शन जो है, आ, आ, ये बीच वाला पोर्शन है, इसको आपको डिलीट करना है, ठीक है। तो आप इतना सेलेक्ट करके यहाँ से डिलीट मार सकते हैं, ये डिलीट हो गया। आपको इस, इसी, आ, मतलब, आ, इसी अकॉर्डिंग आपको सारी चीज़ें डिलीट कर देनी है, जो जो चीज़ें अनवांटेड पार्ट है जो आपको लगता है कि वीडियो में नहीं चाहिए आपको। फिर नेक्स्ट चीज़ आती है कि जब आप कोई, जैसे मान लीजिए कोई मैं प्रोडक्ट रिव्यू कर रही हूँ, कोई चीज़ कर रही हूँ, तो उसमें अब आप देखते हैं ना साइड में एक फ़ोटो या वीडियो कभी-कभी चलता रहता है, तो लोग पूछते हैं कि आप वो कैसे edit करते हैं। तो वो देखिए, जैसे मान लीजिए हम कैफ़ीन का फेस फेस स्क्रब है और मैं आपको ये वीडियोस में क्लियर नहीं दिख रहा है और मैं साइड में फ़ोटो ऐड करना चाह रही हूँ, तो ये पी आई पी का ऑप्शन होता है। पी आई पी पे आप जाएंगे तो उसके बाद यहाँ पे आपको वीडियो और फ़ोटो दोनों सेलेक्ट करने का ऑप्शन होता है कि आपको क्या डालना है जो साइड में चलता रहे। तो क्योंकि मुझे फ़ोटो चाहिए तो मैं फ़ोटो पे सेलेक्ट करके ऑलरेडी मैंने फ़ोटो डाउनलोड कर रखी है एम कैफ़ीन की, तो ये देखिए, ये आ गया यहाँ पे। अब इसको आप कहीं पे भी ड्रैग करके सेट कर सकते हैं और उसी अकॉर्डिंग इसको edit भी कर सकते हैं, आपको कितना पोर्शन चाहिए कितना नहीं चाहिए। तो मैं इसको इस तरह सेट कर दूँगी। और इसकी ये आपको वीडियो में कहाँ तक चाहिए, किस ड्यूरेशन तक, मान लीजिए मुझे ये यहीं तक चाहिए तो इसको भी हम स्प्लिट करके एक्स्ट्रा पोर्शन डिलीट कर सकते हैं। तो जब आप ये वीडियो प्ले करेंगे तो आपको ये दो मिनट के लिए थोड़ा सा ये फ्लैश होगा जितने अकॉर्डिंग मैंने सेट किया है। उसके बाद चलिए अभी मैंने आपको दिखा दिया साइड में फ़ोटो और वीडियो कैसे ऐड ऐड करते हैं। अब नेक्स्ट चीज़ है कि आपके वीडियो में ब्राइटनेस वगैरह कैसी है कैसी नहीं है, तो उसके लिए यहाँ पे फ़िल्टर दिया हुआ है। आप फ़िल्टर से अलग अलग फ़िल्टर चूज़ कर सकते हैं, आपको कैसा चाहिए कैसा नहीं चाहिए। तो आ, मेरे मुझे अभी अपने वीडियो में मतलब कुछ ऐसे ऐड नहीं करना है तो मैं कोई फ़िल्टर ऐड नहीं कर रही हूँ। और फिर उसके बाद नेक्स्ट चीज़ है, नेक्स्ट चीज़ मैं आपको बताती हूँ, अगर आपको अपने वीडियोस में कोई भी इंफॉर्मेशन देनी है, जैसे अपना इंस्टाग्राम हैंडल बताना है या कोई टेक्स्ट लिखना है, तो ईज़िली आपको जहाँ पे वो चीज़ें डालनी है आप वहाँ पे पॉज करिए, टेक्स्ट में जाइए, यहाँ पे आपको स्टिकर होगा, स्टिकर में आप सर्च करिए इंस्टाग्राम, ठीक है। स्टिकर में एक सेकेंड मैं आपको दिखाती हूँ। स्टिकर पे जब आप जाएंगे तो यहाँ सर्च का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आप इंस्टाग्राम लिखिए या आपको फेसबुक जो भी लोगो डालना हो वो आ जाएगा ईज़िली, ठीक है। फिर वहाँ से आप ये डाउनलोड जो भी मतलब आपको चाहिए, मैं फ्री ही वर्जन यूज़ करती हूँ, आपको जो चाहिए आप वो डाउनलोड कर सकते हैं। ये सेलेक्ट करने के बाद ये देखिए मैंने दो बार गलती से सेलेक्ट कर दिया, ये आ गया। तो मैं इसको यहाँ पे साइड में रखूँगी और फिर इसमें ये देखिए पेन जैसा है, ये edit का है ऑप्शन, ये एफेक्ट्स डाल सकते हैं, प्लस इसमें edit करके आप अपने टेक्स्ट डाल सकते हैं कि टेक्स्ट क्या आएगा इसमें, क्या चीज़ें आपको लिखनी है। जैसे मेरी इंस्टाग्राम आईडी है Itika eight five nine five ऐसे करके है, तो मैं इसको दिखाती हूँ। एक सेकेंड, ये कुछ ज़्यादा ही छोटा हो गया, इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लूँ। हाँ, इंस्टाग्राम करके ये यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगी Itika eight five nine five. हाँ, ये देखिए, तो मैं इस तरह अपना इंस्टाग्राम हैंडल ऐड कर ली। और जब सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि जब भी आप कोई चीज़ जैसे ऐसे फ़ोटोज़ वगैरह या हैंडल ऐड करते हैं तो एक जब इसको फीलिंग लाने के लिए एक पॉपअप साउंड लगाना ज़रूरी होता है कि आप कुछ स्क्रीन पे कोई फ़ोटोज़ फ्लैश कर रही है वीडियो, तो उसके लिए आप म्यूज़िक में जाएंगे। यहाँ पे ऑलरेडी म्यूज़िक जो भी हैं वो कॉपीराइट फ्री हैं, और जो वैसे म्यूज़िक्स हैं इफेक्ट में जाके आप पॉपुलर में जाइए। पॉपुलर में आपको बहुत सारे ये बीप, बबल, बहुत सारे ऐसे रहेंगे जो आपको लगेगा कि हाँ मतलब ऐड जो ऐड किए जाते हैं कोई भी फ़ोटोज़ या वीडियोज़ पे, तो आप वो चीज़ यहाँ से जाके ऐड कर सकते हैं। और उसका ड्यूरेशन जैसे मैं आपको दिखाती हूँ करके, जैसे ये आया यहाँ पे, अब मैं यहाँ पे कोई इफेक्ट सेट करके दिखाती हूँ मैं आपको।
म्यूज़िक में जाके इफेक्ट में गई, पॉपुलर में गई, हाँ मुझे ये बबल साउंड चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने बबल सेलेक्ट कर लिया। अब जब देखिए ये प्ले होगा तो वीडियो कुछ इस तरह प्ले होगा। तो ये इस साउंड से बहुत ही ऐसा रियलिस्टिक लगने लगता है, वीडियोस बहुत बोरिंग नहीं लगते, अच्छे लगते हैं। ये करने के बाद इसमें पहले तो एक ऑप्शन नहीं था, अभी डी नॉइज़ का ऑप्शन आ गया है, जो आपकी मतलब अगल बगल की अगर एक्स्ट्रा नॉइज़ आ रही है तो उसको एकदम क्लियर कर देता है, उसको ऑफ कर देता है। ये हो गया। प्लस आपको वीडियोस में जब साउंड, जैसे मान लीजिए मैंने पूरी क्लिप edit कर ली, अब मुझे एक बैकग्राउंड म्यूज़िक डालना है अपने क्लिप में, तो मैं म्यूज़ वीडियो की स्टार्टिंग करी, म्यूज़िक ऑफ सेक्शन में मैं गई, कुछ माई म्यूज़िक में जाइए, कुछ या तो कुछ अगर आपने कॉपीराइट फ्री म्यूज़िक रखा है तो आप वहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, और अगर आपको कोई वीडियो है उसका म्यूज़िक चाहिए तो एक्सट्रैक्ट ऑडियो फ्रॉम वीडियो कर सकते हैं, तो उस वीडियो का ऑडियो आपके इसमें आ, आ जाएगा, ठीक है। और क्योंकि ऑलरेडी मैंने कुछ जो मैं म्यूज़िक यूज़ करती हूँ वो मैंने सेव करके रखे हुए हैं, तो मान लीजिए तो ये सारे इसमें जितने भी म्यूज़िक है सब कॉपीराइट फ्री हैं, तो मैं इसको यूज़ करती हूँ। अब क्योंकि जब वीडियो में जैसे कुछ बता रही हूँ और बैकग्राउंड म्यूज़िक भी मुझे चलाना है, तो बैकग्राउंड म्यूज़िक की अगर बहुत ज़्यादा आवाज़ रहेगी तो मेरी वॉइस नहीं सुनाई देगी, तो बैकग्राउंड म्यूज़िक जहाँ पे है ये सेलेक्ट करेंगे जब आप, तो ये वॉल्यूम का ऑप्शन आ जाएगा। इसको यहाँ से आप एकदम स्लो में लगा लीजिए ताकि आपकी आवाज़ और बैकग्राउंड म्यूज़िक ये साथ में चलता रहे। और स्टिकर्स में जाएंगे तो अगर आपको कुछ और अलग से स्टिकर्स ऐड करने हैं आप यहाँ सर्च कर सकते हैं, जैसे सब्सक्राइब और ये सारी चीज़ें हैं, तो ये सारे देखिए बहुत सारे हैं, ये सब फ्री फ्री वर्जन है, मैं फ्री ही यूज़ करती हूँ, तो ये सब आप जो है यूज़ कर सकते हैं यहाँ से डाउनलोड करके। हाँ, नेक्स्ट चीज़ मैं आपको बताती हूँ, जैसे कि ये है, मुझे मान लीजिए इस प्रोडक्ट पे फोकस करना है तो मैं कैसे करूँगी, जाना है तो मैं स्टिकर्स में जाऊँगी, स्टिकर में डिटेल एक ऑप्शन है, डिटेल अगर आप डिटेल के बहुत सारे, अगर यहाँ पे मैग्नीफायर या बहुत सारी चीज़ें हैं, आपको कुछ दिखाना है तो उसी अकॉर्डिंग आप सेट कर दें इसको। जैसे मैं सेट कर दिया मैंने, क्योंकि मैं फ्रंट कैमरा से शूट कर रही हूँ तो ये वीडियो उल्टा आपको दिखाई दे रहा है, तो आप ऐसे डिटेलिंग कर सकते हैं कि आप अगर आपको कोई चीज़ हाईलाइट करके दिखाना है, वीडियोस दूर से हैं तो आप ऐसे करके इसको दिखा सकते हैं। और ड्यूरेशन आप उसी के अकॉर्डिंग आप इसी पर टैप करके edit editing ड्यूरेशन इसका सेट कर सकते हैं। और फिर नेक्स्ट चीज़ नेक्स्ट चीज़ है बैकग्राउंड। वैसे बैकग्राउंड का कोई ऐसे यूज़ नहीं आता है क्योंकि फुल स्क्रीन ही वीडियोस हम फुल कर लेते हैं। और फिर वीडियो को अगर रिवर्स, मान लीजिए मुझे कुछ कोई स्पेसिफिक पार्ट है उसको रिवर्स करके डालना है, तो पूरा जैसे इस क्लिप में मुझे इतना पोर्शन रिवर्स करना है, सबसे पहले मैं क्या करूँगी, इस क्लिप इस कुछ भी क्लिप को अगर आपको किसी मतलब किसी भी क्लिप में थोड़ी भी editing करनी है, सबसे पहले उसको स्प्लिट करिए कि उसका इफेक्ट बाकी के पोर्शन पे ना पड़े, आपको पूरा वीडियो ना बर्बाद हो। तो ये मैंने स्प्लिट कर लिया। अब यहाँ पे ये रिवर्स का ऑप्शन है, मैं आपको दिखाती हूँ रिवर्स। जब आप रिवर्स करेंगे तो आपको सिर्फ उतना उस वीडियो का उतना ही पोर्शन रिवर्स होके दिखेगा। तो ये देखिए, ये आपका वीडियो इतना, ये चीज़, ये इतना पोर्शन रिवर्स हो गया।
मैंने तो अपने जानकारी में सारी चीज़ें बता दी। अगर अगर आपको फिर भी कोई क्वेरी हो तो आप जो है मुझे मैसेज से पूछ सकते हो। यहाँ पे ये InShot का जब आप फाइनली वीडियो पूरी edit कर लोगे तो InShot का ये ऑप्शन आता है, लोगो आप, आपको इसको रिमूव करना है तो यहाँ पे साइड में क्रॉस का एक ऑप्शन है। जब आप इसको करेंगे तो ये फ्री रिमूव का ऑप्शन आएगा। इसमें आपको एक ऐड देखेंगे, ऐड दिखाया जाएगा और ये लोगो रिमूव हो जाएगा। तो देखिए कैसे अभी ऐड दिखाते हैं, फिर ये लोगो हट जाता है।
Can I really do this? Should I try it? क्या मैं लूँ risk? Go.
देख रहे होंगे आप कि ये InShot वाला लोगो यहाँ से हट चुका है। अब ये सेव के ऑप्शन पे जाके आपको सिंपली वीडियो सेव कर लेना है और ये आपकी गैलरी में आ जाएगा। सो, मैं ऐसे ही editing करती हूँ अपने InShot से। बहुत ईजी है, ईजी टू यूज़ है और सारे फीचर्स हैं जिसमें आपको पेड लेने की तो बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है।
सो या गाइस मैंने InShot की सारी ऑलमोस्ट सारी मेजर ट्रिक्स और कवर कर दी है वीडियो में। अगर फिर भी आपको कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करिए, मैं इसका पार्ट टू लाऊंगी। डिटेलिंग में शायद जो फीचर्स छूट गए हों, वो वैसे तो कुछ छूटे नहीं, कुछ छूट गए हों तो मैं आपको वो बताऊंगी। और अगर आप किसी और ऐप या कुछ और YouTube से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं कि आप वीडियोस कैसे अपलोड करना है क्या नहीं, तो please let me know in the comment section और फिर उसी अकॉर्डिंग मैं वीडियोस अपलोड करूँगी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए मेरे व्लॉग्स देखने के लिए और YouTube पे ये छोटी छोटी Basic जानकारी जो आपको कोई नहीं देता ये जानने के लिए।